नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। नई पेंशन सूची वर्ष 2023-24 के अंतर्गत सरकार द्वारा जारी कर दी गई है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं जुलाई, अगस्त, सितंबर तीन महीने की तीन हज़ार रुपये, तीन हज़ार रुपये पेंशन राशि केवल और केवल इन्हीं लाभार्थियों बैंक खाते में सरकार ट्रांसफ़र करेगी। बाकी जो पेंशन धारक है उनके बैंक खाते में जुलाई सितंबर महीने की पेंशन राशि को ट्रांसफ़र नहीं किया जाएगा। इसके पीछे क्या कारण है आपको कारण भी बताया जाएगा और किन किन लाभार्थियों को सरकार पेंशन देगी उसकी जानकारी वीडियो के माध्यम से मिलने जा रही है। आज की यह जानकारी सभी दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था और कुष्ठ अवस्था पेंशन धारकों के लिए है। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं और New Pension list 2023-24 की आपको दिखाते हैं जिनके बैंक खाते में जुलाई, अगस्त, सितंबर महीने की पेंशन 101% सरकार ट्रांसफ़र करेगी, जिनको लाभ दिया जाएगा। इस समय यहाँ पर हमने अपने मोबाइल फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र को ओपन किया हुआ है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। यदि इस लिस्ट में आपका नाम भी शामिल है तो आपके बैंक खाते में भी 101% जुलाई, अगस्त, सितंबर महीने की तीन हज़ार रुपये पेंशन राशि सरकार द्वारा ट्रांसफ़र कर दी जाएगी। कब तक आपके बैंक खाते में जुलाई, अगस्त, सितंबर महीने की पेंशन आएगी उसकी भी जानकारी आपको मिलने जा रही है। देखिए यहाँ पर आने के बाद आपको सीधे सर्च करना है यूपी पेंशन। यूपी पेंशन हमने लिखकर सर्च कर दिया है। सर्च होने के बाद देखिए यहाँ पर आपको लिखा मिलेगा यूपी पेंशन स्कीम। इस पर आपको क्लिक करना है लिस्ट में अपना नाम देखने के लिए। अब जैसे हमने क्लिक किया, क्लिक होने के पश्चात हमारे सामने अगला पेज ओपन हो चुका है। यहाँ पर आप देख रहे हैं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की फ़ोटो, और यहाँ पर देखिए फिर आप देखिएगा तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की फ़ोटो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। देखिए यहाँ पर प्रधानमंत्री जी हैं और यहाँ पर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ। देखिए यहाँ पर जो ये मुख्यमंत्री है इनके सरकार द्वारा हर एक महीने में हर एक महीने एक हज़ार रुपये सरकार देती है, लेकिन हर महीने पेंशन राशि ट्रांसफ़र नहीं की जाती। तीन महीने के अंतराल पर तीन हज़ार रुपये इस राज्य में सरकार लाभार्थियों बैंक खाते में पेंशन को ट्रांसफ़र करता है। अब देखिए यहाँ पर देखिए पूरी लिस्ट है। सबसे पहले वृद्धावस्था है, निराश्रित महिला, दिव्यांग, Pension. वृद्धावस्था जो बुढ़ापा पेंशन का लाभ ले रहे हैं या साठ साल पेंशन का लाभ ले रहे हैं तो यहाँ पर अपनी पेंशन लिस्ट में नाम देख सकते हैं। और निराश्रित महिला योजना के अंतर्गत वे महिला आती है जो तलाकशुदा महिला है, विधवा महिला है या तीस साल से ज़्यादा उम्र है महिलाओं की और उनकी शादी नहीं हुई है, पेंशन बनी हुई है, तो यहाँ से लिस्ट में वे भी अपना नाम देख सकते हैं। नीचे देखिएगा दिव्यांग पेंशन में जो दिव्यांग व्यक्ति है, कुष्ठ रोग से पीड़ित व्यक्ति है और जिनकी पेंशन बनी हुई है, तो यहाँ पर लिस्ट में वह भी अपना नाम देख सकते हैं। अब जिस आप पेंशन का लाभ ले रहे हैं, आपको उसके नीचे लिखा हुआ है योजना के विषय में, उस पर आपको क्लिक करना है। तो हम यहाँ पर किसी एक पर क्लिक कर लेते हैं। चलिए हम यहाँ पर सीधा योजना के विषय पर क्लिक कर लेते हैं। क्लिक हमने किया और हमारे सामने अगला पेज ओपन हो चुका है।
नमस्कार, एकीकृत पेंशन पोर्टल, समाज कल्याण विभाग, उत्तर प्रदेश की वेबसाइट पर आपका स्वागत है।
नीचे आपको आना है। नीचे आने के बाद पेंशनर सूची 2023-24 आपको लिखा नजर आ रहा होगा, आपको इस पर क्लिक करना है। अब जैसे हम क्लिक कर देते हैं, हमारे सामने अगला पेज ओपन हो चुका है।
नमस्कार, एकीकृत पेंशन पोर्टल, समाज कल्याण विभाग, उत्तर प्रदेश की वेबसाइट पर आपका स्वागत है।
अब उत्तर प्रदेश में कुल पिछहत्तर जनपद हैं, ज़िले हैं। अब इसमें से जो भी आपका ज़िला होगा, जनपद होगा, आपको अपने जनपद का चुनाव करना होगा। तो यहाँ पर हम किसी एक पर क्लिक कर लेते हैं। चलिए हमने क्लिक किया अपने जनपद पर और हमारे सामने अगला पेज ओपन हो चुका है। अब यहाँ से बताया गया है, यदि कोई व्यक्ति पेंशन धारक ग्रामीण क्षेत्र के निवासी हैं, ग्रामीण क्षेत्र के अधीन आते हैं, तो यहाँ से उनको अपना विकास खंड का चुनाव करना होगा। अब यदि कोई व्यक्ति शहर में रहते हैं, शहर में रहकर पेंशन का लाभ ले रहे हैं, तो उन्हें यहाँ से आप उनको अपना, देखिए यहाँ से उन्हें अपना चुनाव करना है किसका, नगर निकाय का। लिखा हुआ है नगर निकाय, यहाँ से उनको अपना नगर निकाय का चुनाव करना है। ठीक है ना, समझ आ गई बात। अब यहाँ से हम सीधा क्लिक कर लेते हैं किसी एक विकास खंड का चुनाव कर लेते हैं, विकास खंड का। तो यहाँ पर किसी एक पर हम क्लिक कर लेते हैं। चलिए क्लिक हमने किया और हमारे सामने अगला पेज भी ओपन हो चुका, माफ़ कीजिएगा ओपन हो चुका है। अब यहाँ से देखिएगा बताया गया है कि आप यहाँ से अपने ग्राम पंचायत का चुनाव कीजिए, जो आपका ग्राम पंचायत है। चलिए हम यहाँ पर ग्राम पंचायत का भी चुनाव कर लेते हैं। चुनाव हमने किया और हमारे सामने देखिए फिर से एक अलग तरह का इंटरफेस ओपन हो चुका है। अब इस ग्राम पंचायत में दो गांव आते हैं, पहला और दूसरा देख रहे हैं आप। तो हम पहले वाले पर क्लिक कर लेते हैं। यहाँ पर क्लिक हमने किया, देखिए यदि आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो क्लिक नहीं कर पाएंगे, केवल यहाँ पर दिखा, देखिए संख्या लिखी हुई है ना, यहाँ पर क्लिक कीजिए, यहाँ पर क्लिक कीजिए। आपके गांव के सामने जितने गांव के पेंशनर्स हैं उन पर पेंशनर्स की जो संख्या है उन पर आपको क्लिक करना है। तो चलिए हम क्लिक कर लेते हैं। क्लिक हमने किया और हमारे सामने एक अलग तरह का इंटरफेस ओपन हो चुका है। अब यहाँ से देखिए आपको लिखा मिलेगा, पढ़ सकते हैं। सबसे पहले क्रम संख्या है, रजिस्ट्रेशन संख्या, ये आपकी पेंशन का रजिस्ट्रेशन संख्या है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। यदि आपके याद नहीं है तो आप किसी कॉपी में नोट कर सकते हैं, लिख सकते हैं।
कुछ गलती हो जाती है, कुछ करेक्शन कराना है तो इसकी आवश्यकता होती है। तो ये पर आप पर आपका रजिस्ट्रेशन संख्या है, यहाँ पर पेंशन धारक का नाम है, उनके पिताजी का, महिला या पुरुष है, मेल फीमेल यहाँ पर आपको लिखा मिलेगा, उम्र कितनी है देख सकते हैं, किस वर्ग में आते हैं, जनरल, ओबीसी, माइनॉरिटी, एससी, एसटी, यहाँ पर आप देख सकते हैं। मोबाइल नंबर देखिए जो आपने दिया हुआ है। पेंशनर्स का पता किसी का अपडेट हो रहा है, किसी का नहीं हो रहा है। अब सरकार द्वारा अब तक की जो पेंशन राशि दी गई है अप्रैल, मई, जून महीने की तीन हज़ार रुपये, यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन तीन हज़ार रुपये पहले क्वार्टर की पेंशन धारकों को पेंशन राशि बैंक खाते में सरकार द्वारा ट्रांसफ़र कर दी गई है। ये आपके सामने एक प्रूफ है। बैंक खाते का नाम देख सकते हैं, अकाउंट नंबर और ट्रांजैक्शन स्थिति पेमेंट रिलीज कर दी गई है। अब कहने का हमारे तात्पर्य है, जिन दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, कुष्ठ अवस्था पेंशन धारकों को अप्रैल, मई और जून महीने की तीन हज़ार रुपये पेंशन राशि मिल चुकी है, उन लाभार्थियों को एक सौ एक प्रतिशत एक सौ एक प्रतिशत जुलाई, अगस्त, सितंबर महीने की पेंशन राशि दे दी जाएगी। यहाँ पर उनको पेंशन मिलेगी। लेकिन जिन लाभार्थियों को अप्रैल, मई, जून महीने की पेंशन राशि नहीं मिली, हो सकता है इस बार उन्हें जुलाई, अगस्त, सितंबर महीने की पेंशन ना मिल पाए, क्योंकि उनके आवेदन फार्म में यदि पहले की तरह कोई गलतियां है, जैसे कि नाम में गलती हो रही है, उनके अकाउंट नंबर में गलती हो रही है, एड्रेस में गलती हो रही है, उनका P F M S accept नहीं है, कोई भी गलती हो जाती है आपकी मात्राओं में, चाहे हिंदी में या इंग्लिश में हो, तो ऐसी स्थिति में आपकी पेंशन को ट्रांसफ़र नहीं किया जाएगा। जब तक नहीं किया जाएगा जब तक आपके पेंशन एप्लीकेशन फार्म की सभी गलतियां ठीक नहीं हो जाती हैं। ठीक कैसे करा सकते हैं उसके लिए जो देखिए जिसमें ज़िले के आप अधीन आते हैं, ज़िले के निवासी हैं, जो आपका ज़िला है उस ज़िले में आपको जाना है, ज़िला समाज कल्याण या विकास भवन, वहाँ से अधिकारियों से आपको संपर्क करना है, बातचीत करनी है। संपूर्ण निवारण आपकी पेंशन का वहाँ से ही होगा। कोई गलतियाँ होती है तो वहाँ से ही डेस्कटॉप में देखकर आपकी पेंशन की जानकारी आपको दे दी जाएगी कि किन गलतियों की वजह से आपकी पेंशन आपके बैंक खाते में नहीं पहुँच रही है। तो ये कार्य आपको करना है। इसमें आपकी आधार कार्ड और बैंक की पासबुक की आवश्यकता होने वाली है, फोटो स्टेट की ये आपको लेना है। दो महत्वपूर्ण दस्तावेज हैं और आपका पेंशन का रजिस्ट्रेशन संख्या होना चाहिए। ये आप डॉक्यूमेंट ले जाकर आ, समाज कल्याण में अधिकारियों से अपनी पेंशन की स्थिति चेक करा सकते हैं और कारण जान सकते हैं कि किन कारणों की वजह से आपकी पेंशन आखिरकार नहीं आ रही है। और ध्यान रखिए, जिन पेंशन धारकों ने अभी तक ई के वाई सी नहीं कराया अपनी पेंशन का, जल्द से जल्द अपना ई के वाई सी कंप्लीट करा लीजिए, क्योंकि हो सकता है इस बार जुलाई, अगस्त, सितंबर महीने जो पेंशन राशि है वह सरकार आधार बेस्ड पेमेंट की जाए। अब जिनका ई के वाई सी कंप्लीट हो जाएगा उनके बैंक खाते में आधार बेस्ड सरकार पेंशन को इस बार ट्रांसफ़र कर सकती है और जिनका नहीं होगा उनकी पेंशन को रोक लिया जाएगा। तो ये सभी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है, देखना है। आशा करते हैं आपको हमारी दी जानकारी पसंद आई होगी। यदि जानकारी को लेकर मन में कोई सवाल है, डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। और यदि आपको हमारी दी जानकारी पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है। लास्ट में हम निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।